Hello friends, welcome back to my YouTube channel Nisha tips and tricks में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ फिर से हाजिर हूँ बहुत ही यूज़फुल सी टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर के। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बढ़ते हैं फ्रेंड्स अपने टिप नंबर पहले को लेकर के। जैसे कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके के हमारे जो भी नमकीन के किसी भी ग्रोसरी के पैकेट आते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि हमें जो है सीज़र ढूंढनी होती है इनको कट करने के लिए, बट सीज़र हमें टाइम पर नहीं मिल पाती है। तो आप इस तरीके से जो इनका जॉइंट होता है उस तरीके से आप, जैसे कि मैंने आपके सामने इसको ओपन किया है पैक को, आप इस तरीके से ओपन करके और इसको जो है निकाल सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा तरीका है और इसको बाद में फ्रेंड्स फोल्ड करके भी आप रख सकते हैं। अगर कोई चीज़ जो है एक्स्ट्रा है या बच गई है, आपके बॉक्स में नहीं आ पा रही है, तो आप इस तरीके से इसको फोल्ड करके भी रख सकते हैं, बिल्कुल भी सीलेगा नहीं पैकेट। तो बहुत ही बढ़िया तरीका है। आप दो एक ही जो है पैकेट को दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं, यानी कि सीज़न ना होने पर भी आप इसको ओपन कर सकते हैं और उसके बाद में भी ये यूज़ के लायक रह जाता है। सेकेंड टिप है फ्रेंड्स हमारे इस तरीके के बैग को लेकर के। फ्रेंड्स, आपकी जिप बैग में हो या किसी भी जो है क्लॉथ में, अक्सर जिप जो है हमारी इस तरीके से टूट जाती है और उसको फिर यूज़ करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आप इमरजेंसी में इस तरीके से सेफ्टी पिन का यूज़ करके इसको ओपन कर सकते हैं, क्योंकि कई बार फ्रेंड्स जब हम इसको फिंगर से ओपन करते हैं या खोलते हैं तो वो नहीं अच्छे से खुल पाती है, काफ़ी टाइम लग जाता है। तो इस तरीके से आपने जो है सेफ्टी पिन से इसको जो है उस टाइम पर यूज़ कर लेना है और अपना बाद में इसको ठीक करा लीजिएगा। तो बहुत ही अच्छा तरीका है। इस तरीके से आप अपना जो है सेफ्टी पिन की मदद से इस काम को बहुत ही आसान कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप है फ्रेंड्स इस तरीके के कैरी बैग को लेकर के। फ्रेंड्स, इस तरीके के जो कैरी बैग होते हैं वो अक्सर हमारे घर पर आते रहते हैं। तो कई बार फ्रेंड्स आपने देखा होगा कि जब हम कहीं पर शिफ्ट होते हैं या फिर ज़्यादा जब हम फ्रेंड्स आलू या प्याज वगैरह इस तरीके की सब्ज़ी जब हम ज़्यादा लेकर के आ जाते हैं तो उनको रखने में काफ़ी हमें मुश्किल होती है। तो इस तरीके से आपने छोटा सा कट लगाना है ऐसे कैरी बैग में और उसके अंदर फिल कर देना है अपना जो भी आप आलू चाहो या प्याज चाहो उनको आप इसमें अच्छे से स्टोर करके रख सकते हैं और इसको इस तरीके से हैंग कर दीजिएगा और इससे बहुत ही आसानी से आप निकाल सकते हैं, बिल्कुल भी गंदा दिखाई नहीं देता है और ना ही किसी को पता लगता है कि इसमें क्या चीज़ है और बहुत ही आसानी से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत बढ़िया तरीका है इसको कैरी बैग को यूज़ करने का। तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा। आपको ये बैग तरीका कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बहुत ही बढ़िया है, एक बार ट्राई करना ज़रूर बनता है। नेक्स्ट पे फ्रेंड्स इस तरीके के कप को लेकर के। फ्रेंड्स, कई बार ऐसा होता है कि कहीं हमें एक जगह से दूसरी जगह इन कप को लेकर के जाना हो या फिर जब भी आप मार्केट वगैरह से परचेज़ करते हो या किसी को आप जो है देते हो तो फ्रेंड्स आपने देखा होगा कि जब हम कहीं लेकर के जाते हैं तो अक्सर इनके जो पकड़ने का ये जो है हैंडल दिया होता है तो अक्सर ये हैंडल जो है हमारा टूट जाता है जब भी हम लेकर के जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये टूटेगा नहीं, आपने इस तरीके से इनको पैक करना है, यानी कि एक के हैंडल को एक के अंदर हमें करके रखना है। और उसके बाद में फ्रेंड्स इसको आप पैक करिएगा न्यूज़पेपर में और तब आप इसको जो है बाँध करके या कैरी करके कहीं पर भी लेके जा सकते हैं। तो बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होंगे, इनके जो भी जो है हैंडल हैं वो बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे, कुछ भी इसमें दिक्कत नहीं आने वाली है। तो आप इस तरीके को जो है अपना सकते हैं। आपने देखा भी होगा कि मार्केट वगैरह से जब भी हम खुले वाले कप जो परचेज़ करते हैं बिना पैकेट या बिना बॉक्स वाले, तो वो भी कुछ इसी तरीके से पैक करके हमें देते हैं ताकि बिल्कुल भी आपके कप ख़राब ना हो और आप सेफली इनको घर लेके जा सकें। तो ये भी बहुत अच्छा तरीका है इनको रखने का। नेक्स्ट टिप है फ्रेंड्स, इस तरीके की शिफॉन के दुपट्टे हों, शिफॉन की साड़ियाँ हों, अक्सर फ्रेंड्स जब भी हम उनको हैंग करते हैं तो अक्सर उनके साथ आपने देखा होगा कि हल्का फुल्का जब वो हिलते हैं तो हिलने के बाद वे जो है नीचे गिर जाती हैं, क्योंकि शिफॉन ज़्यादा सिल्की होता है तो वो जो है निकल कर के गिर जाता है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने यूज़ किया है अपने एक पुराने क्लेचर का। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप कोई जो थोड़ा बहुत टूटा वगैरह क्लेचर भी जो हम फेंक देते हैं उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर जो क्लेचर आप यूज़ में नहीं लेते हैं, काफ़ी पुराना है या अनफैशन हो चुका है, हम यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो उसका यूज़ आप इस तरीके से कर सकते हैं। तो देखिएगा फ्रेंड्स, ऐसे जब भी आप हैंग करोगे तो बिल्कुल भी आपकी साड़ी दुपट्टा जो है हैंगर से नीचे नहीं गिरेगा। बहुत बढ़िया तरीका है, ये भी आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अब तक का मेरा कौन सा टिप्स आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आप ये वीडियो किस गांव या शहर से देख रहे हैं वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो नेक्स्ट टिप है फ्रेंड्स इस तरीके की जो है क्लॉथ क्लिप को लेकर के। तो यहाँ पर मैं एक आपके साथ क्लॉथ क्लिप का यूज़ आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पर आपने लेना है डबल साइड टेप। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर आप यू, आपको यूज़ करना होगा डबल साइड टेप का। तो वो मैंने जो है कट कर लिया है और कट करने के बाद में मैं इस पर जो है लगाने वाली हूँ। देखिएगा जो भी आपकी क्लॉथ क्लिप है उसकी एक साइड में आपने इसी तरीके से जो है टेप जो है लगाना है, डबल साइड टेप आपने लगाना है। और इस तरीके से इसको रिमूव करके और आपने जहाँ पर भी की स्टैंड आपने चाहिए होगा तो वहाँ पर आपने इसको लगा देना है, अपने किचन में या फिर अपने वार्डरोब में, कहीं पर भी आप इस तरीके से लगा दीजिएगा। और जो भी आपके घर की छोटी बड़ी जो है चाबी होती है, की होती है, वो भी आप इसमें रख सकते हैं। कुछ और भी आप इसमें हैंग कर सकते हैं। ये देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा कि एक तरीके का स्टैंड आपका बन करके रेडी हो गया। तो यहाँ पर मैं की रखने के लिए इसको यूज़ कर रही हूँ तो बहुत ही आसानी से बन करके तैयार हो चुका है। और जो नीचे वाला पोर्शन है फ्रेंड्स, आप उसमें भी कोई भी चीज़ हैंग कर सकते हैं। फ्रेंड्स इसमें ज़्यादा हम वेट जो है नहीं डाल सकते हैं, पर हाँ ये छोटी छोटी चीज़ें आप इसमें बहुत ही आसानी से हैंग कर सकते हैं। अपने गले की जो माला वगैरह होती है, मंगलसूत्र होते हैं तो वो भी आप इसमें आसानी से हैंग कर सकते हैं। आप इसको अपने किचन में, अपने वार्डरोब में, अपनी अलमारी में आप कहीं पर भी इसको बना करके लगाइएगा, बहुत ही बढ़िया तरीका है, बहुत ही अच्छे से वर्क करता है। तो मुझे तो पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद आया है। तो आपको कैसा लगा आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट टिप है फ्रेंड्स वैसलीन को लेकर के। फ्रेंड्स वैसलीन अक्सर हम अपने फटे होठों या फटी एड़ियों में यूज़ करते हैं, खास करके सर्दी के मौसम में। तो फ्रेंड्स आज हम इसका हटके यूज़ करने वाले हैं, जो कि बहुत ही हेल्पफुल और यूज़फुल होने वाला है। तो इसमें फ्रेंड्स आपने बहुत थोड़ी सी वैसलीन लेनी है और बहुत ही थोड़ा सा आपने कोई भी पेस्ट लेना है, जो भी आपके घर पर आसानी से अवेलेबल हो, तो वही आपने टूथपेस्ट लेना है और उनको हल्के हल्के हाथों से मिक्स कर लेना है। ये देखिए बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। मिक्स होने के बाद में आपके जो भी चश्मे हैं, सनग्लासेस हैं, आपके निगाह वाले भी चश्मे आप जो है उनको क्लीन कर सकते हैं। फ्रेंड्स आपने देखा होगा कि जब भी आप पानी वगैरह से क्लीन करते हैं तो वो इतने अच्छे से क्लीन नहीं होते हैं, बल्कि रफ़ हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स उनसे बचने के लिए आप इस तरीके से जो है वैसलीन और अपने पेस्ट को मिक्स करके और वो लगाइएगा और उसके बाद में आपने इनको क्लीन करना है। फ्रेंड्स आधी अधूरी जानकारी काफ़ी नुकसान दे जाती है, तो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा कि मैं इनको किस तरीके से क्लीन करने वाली हूँ। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने दोनों साइडों से बहुत अच्छे से वैसलीन और कोलगेट को मैंने पेस्ट को मैंने लगा लिया है। और उसके बाद आपने लेना है कॉटन। जी हाँ फ्रेंड्स, क्योंकि बहुत ही स्मूथली आपने इसको रब करना है, यानी कि इसको साफ़ करना है। बिल्कुल भी इसमें हार्ड्स नहीं आने चाहिए, नहीं तो बिल्कुल भी बेकार आपका जो है सनग्लासेस हो जाता है। तो आपने कॉटन लेना है और उसकी हेल्प से आपने इसको बहुत अच्छे से जो है क्लीन कर लेना है। और क्लीन करने के बाद में फ्रेंड्स आप फ़र्क खुद ही देख सकते हैं। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आप इससे निगाह वाले चश्मों को भी बहुत आसानी से क्लीन कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा से ये क्लीन करता है, बहुत ही अच्छा इसका वर्क है। बिल्कुल भी आपने जो है देख सकते हैं कितने अच्छे से क्लीन हो चुका है। तो इस तरीके से आप अपने सनग्लासेस को क्लीन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो अगर मेरी थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब।